Hello dear student, welcome to PP Study Point. तो आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं मॉडल क्वेश्चन पेपर जो जेक द्वारा जारी किया गया है, ठीक है। तो हम लोग English core के स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो है, उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। यहाँ से आपका ये होगा कि एक रफली आइडिया मिल जाएगा आपको कि किस प्रकार से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने वाले हैं। और ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आपको एज it is देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो हम लोग आइए आज के इस वीडियो का शुरुआत करते हैं और बहुत अच्छे से एक एक क्वेश्चन को देखते चलते हैं। अच्छा, और ज़्यादा प्रयास मेरा रहेगा कि क्वेश्चन उसके बाद डायरेक्ट आंसर बताने का, ठीक है, ताकि ये वीडियो ज़्यादा लंबा ना बन पाए और आप लोग सही जानकारी भी ले पाएँ। अच्छा, और एक बात और बता दें कि अभी इस वीडियो में तो हम लोग इंग्लिश पे बात करेंगे, लेकिन अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट का, ट्वेल्थ का किसी भी सब्जेक्ट का अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम का, ठीक है। तो आप लोग वहाँ से ज्वाइन होके सारे पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हैं और अपने तैयारी को मजबूत कर सकते हैं, क्या कि एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है, ठीक है। तो आप लोग को जितना समय हो पाए अभी आप लोग पढ़ने पे थोड़ा कंसंट्रेट करें और ताकि आपका रिजल्ट बेहतर हो सके। तो आइए आज की इस वीडियो का हम लोग पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है। पहला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, in report writing narration of the event is always written in, मतलब कौन से फॉर्म में जो है रिपोर्ट राइटिंग लिखा हुआ रहता है हमेशा। तो यहाँ पे ऑप्शन जो भी दिए गए हैं आपको ध्यान में रखना है कि पास्ट फॉर्म में हमेशा लिखा हुआ रहता है, ठीक है। और पास्ट फॉर्म का सिर्फ एक ही ऑप्शन है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, इमीडिएट पास्ट फॉर्म। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि you are Sudhanshu Sunidhi या फिर सुनिधि, मतलब बॉयज एंड गर्ल्स दोनों के लिए है, a staff reporter of the Times of India, मतलब वो रिपोर्टर है टाइम्स ऑफ इंडिया का। You have been asked to cover the incident of a daylight robbery, मतलब कि दिन दहाड़े चोरी वाला बात कर रहा है यहाँ पे कि ऐसा इंसिडेंट है, इस पे आपको मान के चलिए रिटर्न रिपोर्ट लिखना है। तो when the immediate were present in house what would be correct title for the report, मतलब इस रिपोर्ट के लिए आपके लिए जो है सो करेक्ट टाइटल क्या होगा। तो आपको यहाँ पे बता दें कि इसका जो करेक्ट टाइटल होगा वो ऑप्शन नंबर सी हम लोग यहाँ पे करेक्ट टाइटल दे सकते हैं, अ डे लाइट रोबरी। ये, ये क्वेश्चन से ही आपको पता चलना चाहिए, ठीक है। तो यानी कि सेकंड नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं हमारा। थर्ड क्वेश्चन क्या है कि letters to the editor are written for, मतलब कि कोई भी पत्र अगर जो है so editor are written for मतलब किस लिए लिखता है, तो न्यूज़पेपर के लिए लिखता है, ऑब्वियसली बात है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर ये हमारा यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, यानी कि थर्ड का ये आंसर हमारा सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, four number. Four number question क्या है, फोर है कि which of the following is the most suitable solution for letters to editors. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है, मतलब कि जो ऊपर लिखते हैं सर या मैडम इस प्रकार से, वो कौन सा सबसे सुटेबल वर्ड होगा, ठीक है। तो इतना भी लगाना जरूरी ना है कि most respected sir madam mister editor ऐसा नहीं लगता है, ठीक है। लविंग सर लविंग मैडम ये भी नहीं यूज जनरली किया जाता है। तो यानी कि अगर सटीक यूज का बात किया जाए तो आप सर या मैडम यूज कर सकते हैं, ठीक है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी में है, यानी कि फोर का आंसर हमारा डी हो जाएगा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि a notice is a formal means of, मतलब नोटिस का फॉर्मल जो मीनिंग होता है वो क्या होता है। तो आपको बता दें कि इसका जो सही आंसर होगा डी, मतलब कम्युनिकेशन करना, ठीक है। तो यानी कि फाइव का हमारा ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी कम्युनिकेशन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्या कह रहा है कि in article writing the conclusion should not include. तो यहाँ पे हमारे चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए में है अपील, ऑप्शन बी में ऑर्डर, ऑप्शन सी में मेजर्स और ऑप्शन डी में सजेशंस, सजेशंस, ठीक है। तो सिक्स नंबर का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ऑर्डर। क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी ऑर्डर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि which one is a component of article writing. तो इसका जो सही आंसर होगा सेवन का, तो हेडिंग उसमें देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। तो यानी कि इसमें जो है से ग्रीटिंग द ऑडियंस ये सब उतना ज़रूरी नहीं होता है, है ना, थैंकिंग द ऑडियंस ये सब ज़रूरी नहीं रहता है, लेकिन सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका कि हेडिंग या टाइटल रहना चाहिए। तो वही यहाँ पे क्वेश्चन पूछने का मतलब है कि which one is is a component of a article writing, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, हेडिंग या तो फिर टाइटल आप उसको बोल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ईजी है आपका जो है, तो यहाँ पे क्वेश्चन से ही आप पकड़ सकते हैं कि इसका आंसर क्या हो सकता है। बोल रहा है कि which country was defeated in the Franco Franco Persian war, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये, फ्रांको यहाँ पे दिख रहा है, तो यानी ऑप्शन नंबर ये यहाँ पे फ्रांस, यहाँ इसका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपका बुक वाला क्वेश्चन से है यहाँ पर कि the rag pickers have no identity but they have, मतलब उसके पास कोई आइडेंटिटी नहीं था लेकिन उसके पास क्या था, है ना, ये बढ़िया क्वेश्चन है यहाँ पे। तो ऑप्शन ए में है permits, option B passport, option C ration card और ऑप्शन डी पैन कार्ड। तो आपको याद होना चाहिए कि जब आप कहानी पढ़े होंगे तो उसके पास क्या रहता है, तो उसके पास राशन कार्ड रहता है, ठीक है, यानी कि option number C is a right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि how Doug how old was Douglas when he went to the California beach, मतलब वो कितने साल का था। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी थ्री और फोर ईयर्स, ठीक है। और ये किस चैप्टर का बात हो रहा है, तो डीप वाटर का। राइटर कौन है, तो विलियम डगलस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी चैप्टर से रिलेटेड है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, Douglas had an aversion, sorry ये अवर्जन लिखा हुआ है, ध्यान दीजिएगा अवर्जन लिखा हुआ है, ठीक है। Douglas had an aversion towards, मतलब कि अवर्जन मतलब होता है ना घृणा टाइप से, मतलब डर या घृणा आप बोल सकते हैं। तो किससे था? तो वाटर से था डगलस को, ठीक है। तो यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर हमारा C is a right answer. Next question है हमारा कि in peddler's view what does the world look like, मतलब पेडलर के नज़रिए से अगर वर्ल्ड को देखा जाए तो वो कैसा समझता था। तो यहाँ पे ऑप्शन है, ऑप्शन ए में अ राइट, ऑप्शन बी में अ जंगल, ऑप्शन सी में है अ जिगसॉ और ऑप्शन डी में है अ रेड ट्रैप, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है रेड ट्रैप वाला आंसर सही है, यानी कि option number D a ray a rat trap, ठीक है। और आपको एक बात हम बता दें यहाँ पे कैसे बैक जाएगा, चलिए तो इसका हम लोग सही आंसर करते हैं ऑप्शन नंबर डी यानी कि अ रेड ट्रैप। और रेड ट्रैप मतलब क्या होता है? चूहेदानी होता है, आप लोग सब समझते हैं, मतलब दुनिया झोल झाल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, when was the Lucknow annual convention of the Indian National Congress party held. ये तो बढ़िया क्वेश्चन है, यानी कि इसका जो सही आंसर हो जाएगा लखनऊ अधिवेशन कब हुआ था? तो दिसंबर 1916, जो कि ऑप्शन नंबर आपका किस में है? तो ऑप्शन नंबर सी में है, ठीक है। तो यानी कि दिसंबर 1916 इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, ये भी अच्छा क्वेश्चन है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि pen cake was the brand name of the, किसका ये ब्रांड नेम है? तो देखिए यहाँ पे कितना कंफ्यूज करने के लिए केक भी दिया हुआ है, ठीक है, लेकिन आपको ध्यान देना कि केक यहाँ पे आंसर मार के आपको नहीं आ जाना है, है ना। तो इसका जो सही आंसर होगा वो मेकअप मटेरियल है। क्या है? मेकअप मटेरियल से संबंधित है ये ब्रांड नेम कौन सा? तो पेन केक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, और ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो है सो भी उसी से रिलेटेड है कि who was the boss of Gemini studio. अच्छा ये एक प्रकार का इंडियन फिल्म स्टूडियो है, है ना, ध्यान में रखिएगा आपको। तो इसका बॉस कौन है, तो कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा option number B. Next question 16 number हमारा क्वेश्चन है कि who referred interview as ordeals. तो इसका जो सही आंसर होगा वो option number D H G Wells, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा who were Sophie and Jancy. तो ये लोग क्या थे? तो sister, friend, classmate, both B and C दोनों। देखिए आपको जो है सो वो कंफ्यूज करने के लिए ऐसा ऑप्शन देता है ताकि आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाएं, ठीक है। आपको लगेगा कि सोफी और जेंसी तो फ्रेंड्स थे तो हम लोग फ्रेंड में मार के आ जाते हैं आंसर, या फिर लगेगा क्लासमेट, तो एक आंसर नहीं मारना है बाबू, यहाँ नीचे ऑप्शन में दिया हुआ है कि बोथ बी एंड सी दोनों, बोथ मतलब कि दोनों, ठीक है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि वे लोग जो थे वो फ्रेंड भी और क्लासमेट भी, यानी कि इस प्रकार से हमारा जो इसका सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 17 का वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बोथ बी एंड सी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं।
अच्छा, अब यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे डायरेक्शन देख लेते हैं क्या है कि रीड the given extract, मतलब पोएम टाइप से होता है, ठीक है। एक्सट्रैक्ट मतलब कि read the given extract and answer the questions from 18 to 20। चलिए क्या है थोड़ा सा यहाँ पढ़ लें, क्या कि यहाँ पे अगर आप एक बार पढ़ लीजिएगा तो जितने भी क्वेश्चन दिए रहते हैं सब इसी से रिलेटेड है। अगर आपका किस्मत सही रहा तो, नहीं तो कभी-कभी ऐसा होगा कि पोएम दे के और पटांग चीज़ पूछ देगा जो कि पोएम में बहुत कम दिखेगा, लेकिन ये वाला क्वेश्चन के में ऐसा नहीं है, ठीक है। देखिए यहाँ क्वेश्चन इसी में आपको दिखेगा आंसर। पोएम क्या है इसको थोड़ा सा देख लेते हैं। बोल रहा है कि fisherman in the cold sea would not harm whales and the man gathering salt would look at his hard hand. चलिए क्वेश्चन नंबर 18 देख लेते हैं, अब इसी से रिलेटेड है। क्वेश्चन 18 क्या बोल रहा है उसी में थोड़ा हम लोग समझ भी लेंगे। क्वेश्चन 18 है हमारा कि who is the poet of the given extract. बोले थे आपको कि एक्सट्रैक्ट मतलब कि पोएम, तो ये पोएम किन या किस पोएट द्वारा दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर है, ठीक है। आपको थोड़ा सा क्या करना है कि अगर नंबर उठाना है तो जितने भी पोएम हैं या फिर जितने भी कहानी है तो उसका थोड़ा जो राइटर हैं पोएट हैं उसको थोड़ा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ये हमारा सही आंसर होगा, पाब्लो नेरुडा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पर कि what does the poet expect the fisherman to do. तो यहाँ पे जो ऑप्शन ये है हमारा कि not to harm the whales, यही इसका करेक्ट आंसर भी है। और ये अगर आप ध्यान से अगर पोएम पढ़िएगा तो उसमें ये वर्ड लिखा हुआ भी है, ठीक है, not to harm the whales, not to harm the whales. देखिए यहाँ पे लिखा है not harm Wales, तो यहीं से हमारा मिलता जुलता यहाँ पे आंसर है। तो यानी कि 19 का ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए 20 नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, यानी कि 20 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि the main gathering, the main gathering, gathering मतलब आपको ध्यान में रखना सभा होता है, ठीक है। तो the main gathering salt would look at his, तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे बी इसका सही आंसर होगा, जो कि आपका पोएम में ही लिखा हुआ है। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, हार्ट हैंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ थोड़ा सा अलग है ना, क्या बोल रहा है क्वेश्चन कि to what does the poet यानी कि Kamala Das compare her mother. ये बढ़िया क्वेश्चन है, अगर आप लोग बढ़िया से कहानी जब पढ़े होंगे तो आपको ये आंसर आ जाना चाहिए दिमाग में कि लेट विंटर्स मून से ये अपने मदर को कंपेयर करते हैं, ठीक है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा सही आंसर, लेट विंटर्स मून। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारा यहाँ पर, the poem an elementary school classroom in a slum deals with the themes of. इसका थीम्स क्या था इस पोएम का, तो इसका जो थीम्स है ये ऑप्शन नंबर ये में ही आपका दिया हुआ है कि social injustice and class inequalities, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसको आप लोग ध्यान में यहाँ पे रख सकते हैं, ऑप्शन नंबर ये is a right answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम लोग देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि what makes the mid forest break rich, तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी इसका एकदम बिल्कुल राइट आंसर है, मस्क रोजेज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, मस्क रोजेज कस्तूरी गुलाब ऐसा करके कुछ होता है इसका हिंदी। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर हम लोग देखते हैं, क्या बोल रहा है कि what was offered for sale at the road side stand. चौबीस में ऐसा क्वेश्चन है और इसका जो आंसर है वो क्या होगा, विल्ड बेरीज या फिर गोल्डन स्क्वैश। तो ये दोनों, ये दोनों खाने वाला चीज़ है, ये तो आप समझ सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो option number C, option number C both and, मतलब ये एंड बी दोनों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव नंबर क्या बोल रहा है कि what are Aunt Jennifer's tiger doing, है ना। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जंपिंग अक्रॉस अ स्क्रीन। ध्यान रखिएगा क्वेश्चन क्या है हमारा कि what are Aunt Jennifer's tiger doing, क्या करता है, तो jumping across a screen, screen के ऊपर मतलब जंप करता है, ठीक है। चलिए तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर हमारा हो जाएगा C, jumping across a screen. Question number twenty six हम लोग देखते हैं। ट्वेंटी सिक्स नंबर क्या बोल रहा है बाबू, तो ट्वेंटी सिक्स नंबर है हमारा यहाँ पर कि who offered shelter to the peddler, peddler, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का एन ओल्ड, किधर गया, किधर गया, एन ओल्ड क्राफ्टर, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका जो है वो सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, छब्बीस का ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, who had sent the first day cover, तो इसका जो सही आंसर है सत्ताईस का वो सेम, सेम यानी कि ऑप्शन नंबर डी। क्या बोल रहा क्वेश्चन कि who had sent the first day cover, ठीक है, मतलब कि who had बोल रहा है ना, मतलब कि कौन जो है सो फर्स्ट डे कवर जो सेंड करता है उसको, तो सैम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who was Charlie wife, कौन है चार्ली के वाइफ, याद है आप लोगों को, भुला गए, वाइफ को मत भूलिए। तो ऑप्शन नंबर लुइसा हो जाएगा इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो who was Charlie's wife, तो लुइसा, लुइसा लिखा हुआ है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर। ओहो अमी, क्या क्वेश्चन की who was अमी, मतलब यूमी भी बोल सकते हैं। देखिए ये कहानी से आपका लिया गया है, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये, मतलब डॉक्टर किसमें है, तो हाँ ऑप्शन नंबर ये में हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number thirty. Question number thirty क्या बोल रहा है बाबू कि who are described as enemies to each other in the story the Tiger King. तो इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, option number B bull and tiger, ठीक है, यानी कि option number B is a right answer, bull and tiger. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, question number thirty one. Thirty one क्या बोल रहा है कि who was doctor सदाव कौन थे? तो ये तो सभी को आपको पता होगा, जैपनीज डॉक्टर थे ना, तो यानी कि ऑप्शन नंबर ये हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, जैपनीज डॉक्टर और जैपनीज डॉक्टर। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग देखते हैं थर्टी टू। क्या बोल रहा है थर्टी टू कि the name of the programme that take high school student to the end of the earth is, end of the earth is a student on ice. तो यानी कि इसका ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से एक रफली आपको आइडिया लेना, हम पहले भी बोल चुके हैं, ठीक है, कि इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो आप लोग बढ़िया से इसको देख लें यहाँ पे। और एक बार अगर आपके दिमाग से कोई ऑप्शन गुजर जाएगा ना, तो वहाँ पे अगर आ भी गया तो आप लोग ऑप्शन बहुत आराम से मार सकते हैं, ठीक है। और थोड़ा सा अगर अपने से मेहनत कर लेंगे तो आपका रिजल्ट अच्छा हो सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री क्या बोल रहा है बाबू। थर्टी थ्री है हमारा कि how many times zone did the writer cross during the journey to Antarctica. कितने मतलब वो टाइम जोन से ट्रैवल मतलब कि पार किए थे जो हैं राइटर वो। तो यहाँ है five time zones, six time zones, तो इसका सही आंसर क्या है बाबू, तो तैंतीस का ये हो जाएगा, ठीक है। यानी फाइव टाइम्स जोन जो है, जो राइटर हैं वो पार करते हैं, है ना, अंटार्कटिका यात्रा के दौरान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा thirty four. Thirty four number question क्या है, तो थर्टी फोर है हमारा यहाँ पर कि let tigers beware who said this, who said this. तो थर्टी फोर का आंसर बिवेयर मतलब होता है कि खबर, खबरदार, समझ गए ना। तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा हमारा, द प्रिंस, है ना, द प्रिंस इसका जो है वो सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आपको याद रखना है, थर्टी फाइव नंबर क्या बोल रहा है क्वेश्चन, क्वेश्चन हमारा कि how many rings did the Maharaja sent to British officers good lady. कितने रिंग भेजे थे बाबू, हैं, रिंग विंग वाला कुछ याद है मैटर? तो पैंतीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर, ठीक है, पचास। चलिए नेक्स्ट यानी कि फिफ्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा थर्टी सिक्स नंबर का बोल रहा है, thirty six, each story told by Jack had a small creature named, क्या नेम देता था थर्टी सिक्स का, रोजर्स। रोजर्स आंसर हो जाएगा हमारा। हमको लगा कि हम क्वेश्चन में भी पढ़ें क्या, नहीं, Rogers is a right answer, ठीक है। क्या बोला कि each story told by Jack had a small creature named Roger था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ध्यान से आप लोग देखेंगे कि what do Mister Lamb make of crab apples. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा थर्टी सेवन का वो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, जेली। एकदम इसको ध्यान में रखना आपको, जेली, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, question number thirty eight. Thirty eight क्या बोल रहा है कि how many times had Evans escaped from the prison. Prison मतलब जेल, है ना। वंस ट्वाइस थ्राइस, मतलब तीन बार वो जेल से भागा था ना, थ्राइस, तो यानी कि option number C is a right answer.
is the right answer. Next question हमारा थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि who was एनन, ठीक है। तो ऑप्शन ए में है बमाश फ्रेंड्स, ऑप्शन बी में है बामा के मतलब फादर, या ऑप्शन सी में है बामा के चचा मतलब अंकल, और ऑप्शन डी में है बामा के बड़े ब्रदर यानी एल्डर ब्रदर। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। तो एनन कौन है? तो बामा के बड़े भाई यानी कि बामाज एल्डर ब्रदर। चलिए आज के इस वीडियो का हम लोग लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन क्या है बाबू कि where did Zitkala-Sa hide herself. तो इसका जो राइट आंसर है मतलब वो कहाँ अपने आप को छुपाए हैं, तो इसका जो सही आंसर है option number C under a bed. कहाँ पे, सॉरी अंडर अ बेड, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आपको ध्यान में रखना है कि where did Zitkala-Sa hide herself, वो खुद को कहाँ छिपाई, तो अंडर अ बेड, ठीक है। चलिए तो many thanks to all of you और thanks dear. और आप इसी तरह से जो है सो इस चैनल को अपना प्यार देते रहें, PP Study Point को, ठीक है। और अपना तैयारी अभी, क्योंकि अब ज़्यादा समय रहा नहीं, तो ऐसा नहीं कि सिर्फ बस ऐसे ही काम चला देना, ठीक है। तो अब थोड़ा सा पढ़ने पे ध्यान दीजिए और तैयारी को अपना मजबूत कीजिए ताकि एग्जाम में आप अच्छे रिजल्ट ला सकें, ठीक है। चलिए thank you.